आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, कोशन में कीवन है Carbon Monoxide is allowed to expand Isothermally और Reversibly कितना 10m3 to 10 20m3 इतने temperature पे और work obtained इतना है हमें number of moles निकालना है Carbon Monoxide के तो देखो, formula क्या होता है मेरा Workden equals to minus nRT ln V2 upon V1 और इसको में कैसे लिख सकती है Workden minus 2.303 nRT log V2 upon V1 ठीक है तो यहां पर जो 1m3 होता है वो 1m3 किस में होता है 1m3 equals to 1000 L ठीक है तो यह हमारे एक तरीके के क्या होती है Volume Measurement तो हमारी यूनिट कैंसल ही हो जाएगी क्योंकि हमें यह रेशियो लेना है तो हम हम इसको चेंज नहीं करते तो देखो Volume 1 कितने गीवन है 10m3 और जो मुझे Volume 2 गीवन है वो कितने गीवन है 20m3 तो अगर मैं लिखों और यहां पर work done कितना है work obtained है प्लस 4.754 किलो जूल तो यह work obtained है मतलब by the system work किया गया तो यह हो जाएगा मेरा 4754 क्योंकि मैंने इसको multiply करते था 1000 से यहां पर decimal था तो decimal रिमूब हो के 10 की पावर 3 में चला गया तो यह जूल हो गया तो देखो अगर हम अपनी वेल्यूस लिखें सारी तो यहां हो जाएगा मेरा माइनस 4754 इक्वल्स तो माइनस 2.303 एन हमें find out करना है आर की वेल्यू 8.314 टेम्प्रेचर हमें कितना गिवन है तेम्प्रेचर 300 केल्विन इंटु लॉग 20 बाइटेन ठीक है तो यह लॉग 2 बच किया तो यह कितना होगा मेरा माइनस 2.303 इंटु एन इंटु 8.314 इंटु 300 अड़ लॉग 2 is 0.3010 माइनस 4754 तो यहां से हमारा माइनस से माइनस sign cancel हो जाएगा और यह हमारा जो वेल्यू आएगी calculate करके एन की वो आते है मेरी 2.75 मोल्स ठीक है तो यह हमारा क्या होगा इस question का final answer जो में number of मोल्स calculate करने थे थैंक्यू फ्लासिक्स टुट्वेल से लेके NEED IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 उपर